नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Cricket With Narayan के साथ। तो गाइज हम हमेशा की तरह लेकर आए cricket के तीन बड़े न्यूज़, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना।
Number one guys, Aakash Chopra ने India cricket team को लेकर एक बड़ा स्टेटमेंट दिया। Aakash Chopra ने कहा कि क्या India ये अंडर प्रिपेयर है और एक टी ट्वेंटी World Cup में, क्योंकि हम अभी भी अपनी batting line-up ये फिगर आउट नहीं कर पाए हैं। हमें अभी तक ये भी नहीं पता है कि कौन opener है और कौन finisher. क्या हमें ये सारी चीजें World Cup में ही पता चलेगी? मुझे लगता है कि India left-right combination के साथ जाना चाहती है। लास्ट में वो दो राइट हैंडर के साथ ही जाएंगे, Rohit Sharma और Virat Kohli. Rishabh pant मुझे लगता है कि नंबर तीन पर बैटिंग करेगा, उसके बाद शायद Suryakumar Yadav बैटिंग करेगा और उनके डिसमिसल के बाद India ये सिचुएशन देखकर डिसाइड करेगी कि Shivam Dube को भेजना है या फिर hardik pandya को। और फिर उसके बाद Ravindra jadeja और Axar Patel, यानी कि India के पास काफी सारे लेफ्ट हैंडर प्लेयर है। लेकिन मेरा क्वेश्चन ये है कि ओपनिंग कॉम्बिनेशन क्या होने वाला है, अभी तक India ने इसके बारे में बताया क्यों नहीं है। और जब से लास्ट टी ट्वेंटी World Cup हुआ है हमने ऑलमोस्ट सेम प्लेइंग इलेवन खिलाई है हर एक मैच में और बैटिंग ऑर्डर भी ऑलमोस्ट सेम ही रहा है। सो हमने इस World Cup में क्या चेंज किया है और जो प्लेयर के रोल्स चेंज किए हैं वो अभी तक क्यों इन्फॉर्म नहीं किए गए हैं। और ये बिल्कुल भी आइडियल नहीं है और कोई भी सीनियर प्लेयर ये खेला नहीं है लास्ट World Cup से, इसलिए मुझे स्ट्रांगली फील हो रहा है कि हम पूरी तरह से प्रिपेयर्ड नहीं है। हम अभी भी प्रॉब्लम्स को एड्रेस नहीं कर पाए हैं। हमारे पास इंडिविजुअल ब्रिलियंस है, लेकिन लास्ट टाइम इस ओपनिंग पोजीशन पर से ही सीन ये क्रिएट हुआ था। हमने लास्ट World Cup में यूएई और ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट काफी ओपनिंग ऑप्शन देखे। हमने Suryakumar Yadav से भी ओपनिंग करवाई, लेकिन लास्ट में हमने Rohit और केएल राहुल से ही ओपनिंग करवाई और Virat Kohli को नंबर तीन पर खिलाया, जिसका बिल्कुल भी यूज नहीं हुआ। और यही चीजों के वजह से हमें प्रॉब्लम हुई थी। इसलिए मुझे लगता है कि ये एक अर्ली वार्निंग है India के लिए और मुझे अभी भी ऐसा लगता है कि हम अच्छे से प्रिपेयर नहीं है इस World Cup के लिए। हमें जल्द से जल्द इन सारी चीजों पर काम करना पड़ेगा। मैं होप करता हूँ कि India को इससे प्रॉब्लम ना हो। Number two guys, Mohammad Kaif ने India पाकिस्तान मैच को लेकर एक बड़ा स्टेटमेंट दिया। Mohammad Kaif ने कहा कि Naseem Shah ये World Cup खेलने नहीं आया था India में इंजुरी के वजह से, लेकिन वो अभी फिट है और वो एक अच्छा बॉलर है, इसलिए India को उससे काफी ज्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। और अगर लास्ट World Cup के मेलबर्न मैच की बात करें तो Naseem Shah का फर्स्ट स्पेल ये काफी खतरनाक था, उसने Virat Kohli को फंसा भी दिया था, लेकिन फील्डर ने कैच छोड़ दिया, वरना वो मैच India नहीं जीत सकता था। और देखे तो मेलबर्न की ये बाउंसी पिच थी और न्यूयॉर्क की पिच देखे तो वो भी सेम ही है, इसलिए India को अगर जीतना है तो India को Naseem Shah के अगेंस्ट अच्छा खेलना होगा। नंबर थ्री गाइस, श्रीसंत ने India के World Cup के प्लेइंग इलेवन को लेकर एक बड़ा स्टेटमेंट दिया। श्रीसंत ने कहा कि Rohit और यशस्वी जायसवाल ने ओपनिंग करनी चाहिए, नंबर तीन पर Virat Kohli को खिलाना चाहिए, नंबर चार पर Suryakumar Yadav को, नंबर पांच पर Rishabh pant को और नंबर छह पर hardik pandya को खिलाना चाहिए और नंबर सात पर Ravindra jadeja को रखना चाहिए और उसके बाद फिर बॉलर्स होने चाहिए।
चलिए गाइज आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।